आज मैं बात करूंगी लव मैरिजेस और arrange marriage में कौन सा बेहतर है और क्यों। बहुत लोग आजकल लव मैरिजेस ज़्यादा कर रहे हैं क्योंकि लव मैरिज का प्रचलन ज़्यादा है। मोरओवर इसमें लड़ाई झगड़े की थोड़ी कैपेसिटी कम हो जाती है, हम एक दूसरे को काफ़ी समय से जानते होते हैं। बट ऐसा भी डाउट है कि लव मैरिजेस के चक्कर में डाइवोर्स ज़्यादा होते हैं क्योंकि फैमिली का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता या किसी से डेफिनेटली आप अपने दिल की बात नहीं कर सकते क्योंकि आपने मर्जी से अपना डिसीजन लिया है। तो चलिए बात करते हैं love marriages versus arrange marriage, क्या बेटर है, कितना बेटर है। चलिए बात करेंगे। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और अगर आपने भी लव मैरिज की है या करने वाले हैं तो ये वीडियो तो बनता है यार, पूरा एंड तक देखना। तो चलिए हम बात कर रहे थे love marriages versus arrange. Love marriage का सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आप एक दूसरे को ना बहुत ट्रांसपेरेंट तरह से जानते हो। आप काफ़ी समय से एक रिलेशनशिप को चला रहे होते हो, पाँच साल, दो साल, तीन साल की आपकी डेटिंग है, तो आप एक दूसरे के फैमिली बैकग्राउंड्स को जानते हो, एक दूसरे के रहन सहन, लाइफस्टाइल, पर्सनालिटी को आसानी से जान लेते हो। मोर ओवर कई केसेस में ऐसा होता है कि वाइफ को लगता है कि हस्बैंड मम्मी की साइड ज़्यादा लेता है या हस्बैंड को लगता है कि मेरी वाइफ मायके की तरफ ज़्यादा है, तो वो जो लड़ाई या इन्वॉल्वमेंट वाला फैक्टर है वो यूजली arrange marriages में थोड़ा सा ज़्यादा होता है as compare to love marriages. तो सबसे बड़ा बेनिफिट अगर मैं लव मैरिज की बात करूं तो आप लोग ट्रांसपेरेंट होते हो और एक दूसरे के नेचर को जानते होते हो। arrange marriage में कुछ समय तो खुलने में लगते हैं, जानने में लगते हैं, फिर वो सर्वाइव इनिशियली जो इनिशियल डेज होते हैं ना arrange marriage के, वो ज़्यादा मुश्किल होते हैं। मोर ओवर लव मैरिज में इनिशियल डेज अच्छे होते हैं लेकिन बाद में थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी बढ़ने लगती है क्योंकि फिर धीरे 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 फैमिली की एक्सपेक्टेशंस आपसे बढ़ जाती हैं। मोर ओवर लव मैरिज की सबसे अच्छी बेनिफिट्स ये हैं कि आप ट्रांसपेरेंट हो, आप दोनों की लड़ाइयाँ कम है, तो आपके सुख दुख ऑलरेडी आप एक दूसरे के साथ आ, कहीं ना कहीं आपने निभा चुके होते हो। आपको पता है इसकी वीकनेस क्या है, मेरा पार्टनर कब ज़्यादा गुस्सा करता है, ये कौन से इमोशंस में वीक है। जबकि arrange marriage में आप किसी को बोल ही नहीं सकते क्योंकि उनको लगता है कि आपको एडजस्ट ही करना चाहिए, इसलिए वो हर बार आप कोई भी दुख शेयर करोगे तो वो कहेंगे adjust it, because marriage is the name of adjustment, क्योंकि arrange marriage खुद ही एक एडजस्टमेंट का नाम है या मे बी थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ का नाम है। लेकिन लव मैरिज में जब आप अपने बल पर होते हो तो आपके पास सुनने वाले कम होते हैं, इसलिए लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा लेवल पे नहीं हो पाती हैं। मन से आप खुश रहते हो, आपको एक दूसरे के लाइक्स डिसलाइक्स पता होते हैं जिसको आपको एक्सप्लोर करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। शर्म का भाव नहीं होता है कि अभी तो शर्म है, अभी हम बोल नहीं रहे, अभी तीसरे पार्टी की इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है। तो ये सब चीज़ें लव मैरिज में बेटर होती हैं। मोरओवर arrange marriage में जब हम पेरेंट सपोर्ट की बात करते हैं तो वो उस लेवल पे ज़्यादा होता है। arrange marriage बहुत ज़्यादा तोल कर फैमिली के वर्च्यूज़ मॉरल्स उनको रख के की जाती है, तो arrange marriage में एटलीस्ट कोई ऐसा होता है जिसको हम बीच में रख के सॉल्व कर सकते हैं। बट ऐसा नहीं है। अगर आपको डाउट है कि arrange marriage ज़्यादा चलती हैं और लव कम, सब बेसिक मिथ। मैरिजेस हमेशा दोनों पार्टनर्स पे डिपेंड होती हैं। अगर दोनों पार्टनर लव में ख़राब हैं तो भी वो ख़राब होगी, दोनों पार्टनर का रिलेशनशिप अरेंज में ख़राब है तो भी वो ख़राब होगी। डिपेंड ये करता है कि आप दोनों कैसे उस मैरिज में सर्वाइव कर रहे हैं, बी it love और एन arrange marriage. आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई है। अगर आप और भी इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें ताकि और वीडियोज़ आती रहें।